तो अभी एमडीटी कॉइन की प्राइस की बात करें, measurable data token की प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस ऑलमोस्ट 11 सेंट से ऊपर चल रही है, 1165 चल रही है। इसके प्राइस मूवमेंट के बारे में बात करेंगे, अच्छा खासा रिट्रेसमेंट देखने को मिला। प्रीवियसली इसके प्राइस में अच्छा खासा पंप देखने को मिला था, 17 सेंट से लगभग इसकी प्राइस ने यहाँ पर टच किया था, अच्छा मूवमेंट देखने को मिला था। वहाँ पर भी बहुत लोगों ने इसमें प्रॉफिट अर्न किया होगा। तो इसके प्राइस मूवमेंट के बारे में बात करेंगे, कौन से एरियाज है जो आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट्स हो सकते हैं और कौन से एरियाज पर आप नज़रें बनाए रख सकते हैं, कौन से टारगेट्स हो सकता है आपके शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से इसकी प्राइस कहाँ तक जा सकती है, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने अभी तक CoinDCX app download नहीं किया है तो जल्दी से CoinDCX app download करें, क्योंकि इसमें मिल रहा है सौ रुपये का इथेरियम एज साइन अप बोनस और आप अपने दोस्तों को रेफर करके भी इथेरियम अर्न कर सकते हैं। तो यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में है, यहाँ से आप डाउनलोड करेंगे तभी आपको साइन अप बोनस देखने को मिलेगा। एमडीटी टोकन की प्राइस की बात करें तो 1143 वाला एरिया यहाँ पर टच किया था, अच्छा रिट्रेसमेंट लगातार इसकी प्राइस में देखने को मिल रहा है। 1788 वाला एरिया यहाँ पर टच करके और अच्छा रिट्रेसमेंट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ऑलमोस्ट जो क्लोजिंग थी वो 15 सेंट्स के अराउंड में यहाँ पर देखने को मिली थी, वहाँ से एक अच्छा खासा रिट्रेसमेंट देखने को मिला है। ऑलमोस्ट 30% से ज़्यादा का रिट्रेसमेंट है। एक जो सपोर्ट एरिया है वो ऑलमोस्ट 1050 से लेकर के 11 सेंट वाला जो एरिया है ये इसको सपोर्ट और रेजिस्टेंस एरिया है, ये वाले एरिया से अभी ऊपर मेंटेन करके रखा है। प्रीवियसली यहाँ पर इस एरिया को टेस्ट किया था वो इससे ऊपर हमें डेली क्लोजिंग देखने को मिली थी। अच्छा खासा पोटेंशियल इस कॉइन के अंदर, इनकी पार्टनरशिप जो है वो अच्छे खासी कंपनीज जो है ए डब्ल्यू एस है, इन बहुत सारी अच्छी खासी कंपनीज के साथ इनकी पार्टनरशिप जो प्रीवियस ईयर गया 2021 में हुई है। कॉइन बेस पर इनकी लिस्टिंग हुई थी, वहाँ पर अच्छा खासा पंप देखने को मिला। बिनांस पर जो लिस्टिंग है वो क्रॉस मार्जिन में आप इसमें ट्रेड कर सकते हैं। M D T U S D, M D T B U S, M D T B N B, M D T B T C pair में इसकी लिस्टिंग हुई थी, वहाँ पर आप क्रॉस मार्जिन मार्जिन में ट्रेड कर सकते हैं। वो जो न्यूज़ आई थी वहाँ पर अच्छा पंप देखने को मिला था, क्योंकि लगभग बहुत कम टोकन्स रहते हैं, बहुत कम कॉइन रहते हैं जिनका क्रॉस मार्जिन में यहाँ पर बिनांस पर लिस्टिंग होती है। क्रॉस मार्जिन आप वहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। बहुत कम ऐसे कॉइन्स होते हैं जो बड़े कॉइन्स होते हैं और जो अच्छे खासे कॉइन्स होते हैं जिनके अंदर पोटेंशियल रहता है, उन कॉइन्स की ही वहाँ पर लिस्टिंग होती है। तो इस कॉइन के अंदर यहाँ पर एक अच्छी खासी डिप बाइंग अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पर एक एंट्री आपकी ज़रूर बनती है। ऑलमोस्ट आप देखें थोड़ा सा और अगर चाहें तो 1150 वाले एरिया तक अगर वापस आता है तो आप यहाँ पर एक एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि इस टाइप का ब्रेकआउट जैसे यहाँ पर 15 मिनट का चार्ट में जो मूवमेंट देखने को मिल रहा है, जो लोअर लोअर हाई बनाते हुए ये नीचे जा रहा है अभी, तो यहाँ पर ये वाला 1187 से लेकर के एक फेक ब्रेकआउट यहाँ पर 12 से ऊपर का लिया था, तो इस टाइप का हो सकता है यहाँ पर भी ऐसे ही मूवमेंट हो। तो आप चाहें तो एक एंट्री यहाँ पर ले सकते हैं, थोड़ा सा रिस्की रहेगा, और चाहें तो 1150 वाले एरिया का वेट कर सकते हैं, वहाँ पर एंट्री लेके अगर वहाँ से नीचे आता है तो 11 के अंडर, 1100 के अराउंड में या फिर 1080 के अराउंड में दो पार्ट में वहाँ पर एक्युमुलेट कर सकते हैं। एक ही पार्ट में आपको बाई नहीं करना है कि यहाँ पर इससे नीचे हमें नहीं मिलेगा या फिर ये अपॉर्चुनिटी हमारे पास से चली जाएगी, ऐसा नहीं है। मार्केट में हर टाइप जब आप एंट्री लेते हैं वहाँ से मार्केट और भी पाँच परसेंट ऑलमोस्ट नॉर्मली हमें नीचे देखने को मिल जाता बहुत बार। तो यहाँ से आप चाहें तो एक एंट्री यहाँ पर थोड़ा बहुत जिस अमाउंट से आप एंट्री लेना चाहते हैं उसके थर्टी परसेंट अमाउंट का एक एंट्री ज़रूर ले लें। और दूसरा यहाँ पर 1150 या फिर 1130 का राउंड आता वहाँ पर एंट्री, और फिर 1100 से नीचे अगर आता तो वहाँ पर एक एंट्री ले लें। दो तीन पार्ट में आपको एक्युमुलेट करना है। दूसरा बाई करना है या सेल करना है, जो भी चीज़ें करनी हैं वो खुद के रिस्क के हिसाब से करें, खुद के रिसर्च, खुद के नॉलेज, खुद, खुद के रिसर्च के हिसाब से करें, कॉइन से रिलेटेड रिसर्च करें, Cryptocurrency के से रिलेटेड आपको नॉलेज होना चाहिए, यहाँ पर कितना रिस्क है, ये कितना वोलेटाइल मार्केट है, यहाँ पर जितना हमें प्रॉफिट देखने को मिलता है बहुत ज़्यादा लॉस भी देखने को मिल जाता है। अगर आप में पैसे नहीं है, आपके पास होल्डिंग नहीं है, लॉन्ग टर्म की होल्डिंग नहीं है, आपका पर्सपेक्टिव जो भी हो, शॉर्ट टर्म का पर्सपेक्टिव हो, एज अ ट्रेडर हो, एज अ ट्रेडर एंट्री लेके निकल जाइए, लेकिन आपके पास होल्डिंग जो है अगर बाई चांस मार्केट में डाउन ट्रेंड देखने को मिलता है तो आपको अमाउंट जो है वो आप होल्ड कर सकते हैं, ये इतना आपके पास इतनी रिस्क रहनी चाहिए। दूसरा यहाँ पर से टारगेट्स मैं बताता हूँ। नेक्स्ट जो टारगेट्स है वो ऑलमोस्ट इसको यहाँ पर थर्टीन एट्टी, थर्टीन एट्टी या फिर फोर्टीन हंड्रेड के अराउंड में एक रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा। और इससे ऊपर रेजिस्टेंस की बात करें तो वो ऑलमोस्ट सिक्सटीन हंड्रेड से ऊपर वाला जो एरिया इसका ऑल टाइम हाई है वो वाला एरिया रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा। सपोर्ट एरिया की बात करें तो यहाँ थर्टीन हंड्रेड से ऊपर अगर इसकी डेली क्लोजिंग होती है तो ये वाला एरिया इसको सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से इसकी प्राइस हम ऑलमोस्ट थर्टी सेंट, फिफ्टी सेंट, वन यूएसडीटी भी आने वाले एक से दो साल के अंदर देख सकते हैं। शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से भी इसकी प्राइस हमें फिफ्टी यू फिफ्टी सेंट भी देखने को मिल सकती है। बाकी एज अ ट्रेडर आप यहाँ से सिक्सटीन यूएसडीटी वाला टारगेट देख सकते हैं, अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। बाकी बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें, यहाँ पर हम कोई financial advice नहीं देते हैं। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ से। बाकी वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.